Namaste friends, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम सर्दियों के मौसम में होने वाली सबसे कॉमन बीमारी Common cold के बारे में बात करेंगे, मीन्स सर्दी ज़ुकाम। पेशेंट सर्दियों में वैसे ही इस बीमारी से परेशान रहता है और इस कोविड पेंडेमिक के चलते तो प्रॉब्लम और बढ़ गई है और पेशेंट समझ नहीं पाता इसके सिम्टम्स को कितनी सीरियसली ले या नहीं। दोस्तों, अब तक के मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कोविड की बीमारी में सबसे कॉमन सिम्टम सर्दी, जुकाम, बुखार देखा गया है और इसका treatment सिम्टम के आधार पर किया जाता है। इसलिए होम्योपैथी का यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल हो सकता है, क्योंकि होम्योपैथिक सिमिलिया सिमिलिबस कुरेंटर के प्रिंसिपल पर काम करती है। इसका मतलब ये होता है जैसा सिम्टम वैसा इलाज। आज हम बात करेंगे Common cold के बारे में, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, उसके कारण क्या होते हैं और उसमें किस तरह का homeopathic treatment आपको हेल्प कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम डॉक्टर्स दिन भर बीमारियों के बारे में बातें करते रहते हैं और आप व्यूअर्स भी कभी ना कभी किसी न किसी बीमारी से हमेशा परेशान रहते हैं। इसलिए माहौल को थोड़ा लाइट करने के लिए मैंने ये जोक्स इंटरनेट से उठाकर आपके सामने डाल दिए। सो friends, कोई भी बीमारी हो, घर का माहौल पॉजिटिव रखें, हल्का रखें, आधी बीमारी अपने आप चली जाएगी। So friends, be positive, be healthy, be occupied. Now back to topic. अब हम बात करेंगे कि सर्दी ज़ुकाम हमें हो क्यों जाता है। सर्दी ज़ुकाम का मेन कारण होता है वायरसेस। जब भी कोई हमारे आसपास छींकता है, खांसता है, तो उसके वायरसेस ड्रॉपलेट के फॉर्म में हमारी बॉडी में, हमारी नाक, हमारे आँख, हमारे मुंह के थ्रू एंटर कर जाते हैं। दोस्तों, इस वायरस का हमारे शरीर में एंटर होने का नंबर टू रूट होता है कॉन्टामिनेटेड फूड, मतलब दूषित खाना। यदि किसी जगह पे हम दूषित खाना खा लेते हैं तो ये वायरस हमारे शरीर में चला जाता है और ये वायरस हमारे शरीर में जाने के बाद बहुत सारी कॉपीज़ बना लेता है और इससे हमारी नाक और गले के अंदर की लेयर में सूजन आ जाती है और यह धीरे-धीरे करके दूसरी कोशिकाओं में भी एंटर करता जाता है और इस तरह से पूरी बॉडी बीमार पड़ जाती है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इस Common cold के सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। सबसे पहला होता है पेशेंट को नाक बहने लगती है। नाक पतला भी हो सकता है, गाढ़ेपन पे भी हो सकता है। उसको खांसी होती है, खांसी कम पैरोक्सिस में भी आ सकती है, ज़्यादा पैरोक्सिस में भी आ सकती है। ऐसे ही उसको sore throat की तकलीफ़ होती है, पेशेंट को हल्का बुखार रहता है, उसको अच्छा नहीं लगता है, उसका सर दर्द होता रहता है। इसमें सबसे पहला सिम्टम है नाक का बहना। ये नाक किसी किसी को पतला पानी भी आता है नाक से और किसी किसी को थिक डिस्चार्ज भी निकलता है। और यदि हम खांसी की बात करें तो खांसी इसमें दोनों तरह से हो सकती है। wet cough भी हो सकता है, मतलब कफ स्पुटम के फॉर्म में निकल भी सकता है और dry cough भी हो सकता है, मीन्स पेशेंट को सूखी खांसी आएगी बिना बलगम वाली।
इसमें पूरी बॉडी में पेन होता है। पेन मेनली उसको हेड में मिलेगा और पीछे स्पाइन में, सर्वाइकल स्पाइन में उसको पेन मिलता है। congestion के सिम्टम में नाक में ब्लॉकेज फील होता है, गले में चोक फील होता है और चेस्ट में भी पेशेंट को बहुत ही भारी भारी लगता है। इसमें साथ में fever भी हाई टेम्परेचर और लो ग्रेड टेम्परेचर दोनों तरह से हो सकता है। इसमें पेशेंट को sore throat होता है, मीन्स गले में खराश होती है, आवाज़ भारी हो जाती है, अंदर एक म्यूकस की लेयर उसको फील होती रहती है, गले में दर्द होता है और कभी-कभी टॉन्सिल भी बढ़ जाते हैं। ये सारे सिम्टम जो मैंने बताए पेशेंट टू पेशेंट वेरी करते हैं, किसी में ज़्यादा हो सकते हैं और किसी में कम भी हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके homeopathic treatment की। तो सबसे पहले नाम आता है arsenicum album का। दोस्तों ये दवाई हम तब देते हैं जब नाक से पतला पानी निकलता है और कभी-कभी नाक पेशेंट को बंद भी फील होती है। इसमें उसको छाती में congestion फील होता है, पेशेंट रात को बहुत रेस्टलेस हो जाता है, वो पीठ के बल सो नहीं पाता है, तो यह मेडिसिन उस टाइम पर बहुत अच्छा काम करती है। अब नंबर दो पे मेडिसिन आती है belladonna. इसमें पेशेंट को बहुत congestion फील होता है, गले में खराश फील होती है, गला कसा हुआ फील होता है, उसको थूक निगलने में दिक्कत जाती है, साथ में गले में दर्द होता है, इसमें साथ में उसको fever भी बना हुआ रहता है और सूखी खांसी चलती है। दोस्तों अब हम बात करेंगे antim tart की। जब केस एक स्टेप आगे चला जाता है, पेशेंट को गले में और छाती में घड़घड़ाहट फील होती है, रैटलिंग साउंड सुनाई देता है, उसको छाती में दर्द भी हो सकता है, साथ में कभी-कभी कफ की वोमिट भी हो जाती है, उसको दम घुटने जैसा फील होता है और सांस लेने में तकलीफ होती है और कफ बहुत कम मात्रा में बाहर निकलता है। दोस्तों नंबर चार पे मेडिसिन है नेट्रम सल्फ। यह मेडिसिन हम तब देते हैं जब पेशेंट बहुत डैम्प एरिया में रहता हो, उसके एरिया में बहुत सीलन हो, उसको धूप नहीं मिलती हो, उसको छींकें आ रही हो, उसको नाक से थोड़ा थिक येलो डिस्चार्ज निकल रहा हो और इस पेशेंट की तकलीफ़ मौसम के परिवर्तन पे या चेंज ऑफ वेदर पे बढ़ जाती है। इस सीरीज़ में लास्ट मेडिसिन है bryonia alba. इसमें पेशेंट को पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, ये नाक हो, गला हो, छाती हो, उसमें उसको ड्राइनेस, सूखापन फील होता है। पेशेंट को बहुत सूखी खांसी आती है और बलगम ना के बराबर निकलता है। कभी-कभी ये बलगम पेशेंट को वोमिट के फॉर्म में भी बाहर आ सकता है। तो इस तरह की कंडीशन में bryonia alba बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों दोस्तों Common cold में हर पेशेंट के सिम्टम अलग-अलग होते हैं और उसके हिसाब से ही दवाई की पोटेंसी और डोजेस तय होते हैं। इसलिए आपको इनमें से कोई भी दवाई किसी डॉक्टर को फिज़िकली दिखाकर ही लेनी है। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.